अध्याय तेरह, कातिल प्रयोग। लाल ज्वालाओं से परिव्याप्त अग्निकुंड के आगे व्याघ्र चर्म पर बैठा शाम्ब एक और उर्णी खड़ी थी। एक और मृग चर्म पर कुमार नंदन बैठा था। दो परिचारिकाएँ निश्चेत सुषमा को जागृत करने का प्रयास कर रही थी। कापालिक ने उरिणी की ओर देखकर कहा, उरिणी, इस निर्बल यौवना को तेज नसवार की आवश्यकता है। तत्काल उरुणी ने एक पेटिका से नसवार की डब्बी निकाली और एक चुटकी भर नसवार सुषमा की दोनों नथनों में डाली। तत्क्षण सुषमा की मूर्छा टूटी। उसने आँखें खोली, उसने देखा दो परिचारिकाएँ पास में खड़ी है। दीपमालाएँ जल रही है और कापालिक बोला, सुषमा, उठकर बैठ। सुषमा ने कापालिक के चेहरे की ओर देखा और थर थर धुचने लगी। रात्रि का दूसरा प्रहर चल रहा था। कापालिक ने उरिणी से कहा, मृत संजीवनी का शुक्तिपान। तत्काल उरिणी ने एक बर्तन में प्रवाही पदार्थ ला सुषमा को पिलाया। अद्भुत चमत्कार। सुषमा के शरीर में मानो नए रक्त का संचार हुआ। नए उल्लास से उसका चेहरा खिल उठा। वह आसपास दृष्टिपात कर बैठ गई। कुमार नंदन ने सुषमा की ओर देखकर कहा, देवी, सामने जो बैठे हैं, वे हैं महापुरुष शाम। इनको प्रणाम करो। सुषमा ने शाम की ओर देखकर नमन किया। शाम ने पूछा, देवी, स्वस्थ तो होना? हाँ। कुमार नंदन कुछ कहे, इससे पूर्व ही एक विशाल काय पुरुष भीतर आया और बोला, महात्मा शाम्ब की जय हो, आपके दर्शन करने मगधेश्वर पधारे हैं। शाम्ब कापालिक उठा और द्वार की ओर गया। रथपति भी खड़ा हो गया, सुषमा भी खड़ी हो गई और सभी की दृष्टि द्वार पर टिकी हुई थी। द्वार खुला और मगध सम्राट आते हुए दिखाई दिए। सम्राट ने श्याम कापालिक को नमस्कार किया। श्याम ने आशीर्वाद दिया। उरुणी ने एक स्वर्ण आसन पर मृगचर्म बिछा दिया। सम्राट उस पर बैठ गए। श्याम बोला, मगधेश्वर, आपकी पसंद सर्वोत्तम है। देवी सुषमा आपकी आशा को जीवंत बनाए। सुषमा अभी तक खड़ी थी। मगधेश्वर ने कहा, महात्मन, आपकी कृपा ही मेरे साम्राज्य की संरक्षिका है। शाम्ब ने सुषमा की ओर देखा। वह कांप उठी। श्याम ने पूछा, सुषमा, मेरी आज्ञा का पालन करोगी? हाँ। सम्राट के शत्रुओं का नाश करोगी? हाँ। आज से तुम्हारे पर एक दिव्य प्रयोग किया जाएगा। प्रयोग के पूर्ण होने पर तुम अपनी कामना सिद्ध कर सकोगी। बोलो, क्या तुम इस प्रयोग की बात सदा के लिए गुप्त रख सकोगी? हाँ। फिर शाम्ब ने सम्राट की ओर देखकर कहा, मगधेश्वर, मैं प्रयोग प्रारंभ करता हूँ।
करो, कहकर सम्राट ने सुषमा की ओर देखकर कहा, पुत्री, मगध के रक्षण के लिए इस प्रयोगशाला में तुझे लाया गया है। प्रयोग के पूर्ण होने पर तुझे क्या करना है, यह बाद में बताया जाएगा। तू बिना किसी आशंका के महात्मा शाम्ब की आज्ञा का पालन करना, तेरी सारी आकांक्षाएँ पूरी हो जाएगी। जी, सुषमा केवल इतना ही बोली। कुमार नंदन ने मन ही मन सोचा, कुछ क्षणों पूर्व धूजती हुई सुषमा अब इतना उल्लासमय कैसे हो गई? मृत संजीवनी का चमत्कार होगा। कापालिक ने उरिणी को देखकर कहा, तंत्र पेटिका। तत्काल उरिणी ने उस पेटिका को वहाँ लाकर रखा। शाम ने उस पेटिका से एक स्वर्ण की डिबिया निकाली। फिर सुषमा से कहा, सुषमा, अग्निकुंड के समक्ष स्थिर दृष्टि रखकर खड़ी रहना। उरुणी सबको यथास्थान। उरुणी ने सभी परिचारिकाओं को वहाँ से हटा दिया और सम्राट तथा कुमार नंदन को भी अग्निकुंड से दस हाथ की दूरी पर बिठाया। शाम्ब ने कुछ मंत्रोच्चारण किया और उस डबिया से दो गुटिकाएँ निकालकर सुषमा के हाथ में देते हुए कहा, मैं जब कहूँ तब इन गुटिकाओं को अग्निकुंड में डाल देना। उस समय संपूर्ण मौन रहना। यदि किसी भी परिस्थिति में तुम मौन भंग करोगी तो तुम्हारा शरीर कुरूप हो जाएगा। सावधान रहना। सुषमा हाथ में गुटिका लेकर अग्निकुंड की ओर स्थिर दृष्टि से देखती हुई खड़ी रही। शाम्ब ने गंभीर स्वरों में मंत्रोच्चार किया और जैसे जैसे मंत्रोच्चार होता गया, अग्निकुंड की ज्वालाएँ बढ़ने लगी। सम्राट ने देखा कि सुषमा की काया अग्नि के रंग जैसी हो रही है और तभी शाम्ब का प्रचंड स्वर सुनाई दिया, सुषमा, सावधान, होम दे गुटिकाओं को अग्निकुंड में। तत्काल सुषमा ने गुटिकाओं को अग्निकुंड में डाल दिया। आकाश को छूने वाली ज्वालाएँ तत्काल शांत हो गई। नीले और केसरिया रंग का धुआँ सुषमा के शरीर के चारों ओर छा गया। सुषमा के नयन स्थिर और हृदय भी स्थिर। कुछ ही क्षणों में सबने देखा कि सुषमा अदृश्य हो गई है, मात्र धुमाकृति ही रह गई है। शाम्ब खड़ा हुआ और उरिणी की ओर देखकर बोला, हरितनाग। तत्काल उरिणी ने उस करंडक शाम के हाथ में दे दिया। शाम ने करंडक खोला। भीतर से एक नीले रंग का भयंकर विषधर फुत्कार करता हुआ कुछ उठा। शाम ने कुछ मंत्रोच्चारण कर उस नाग को पकड़ लिया और अग्निकुंड की तीन प्रदक्षिणा दे सुषमा की धूमाकृति के पास जाकर बोला, सुषमा, जीभ बाहर निकालो। सुषमा, जीभ बाहर निकालो। सुषमा ने जीभ बाहर निकाली। शाम्ब के अतिरिक्त कोई उसे देख नहीं पाया। शाम ने हरित विषधर के मुख को सुषमा की जीभ पर लगाया। विषधर ने सुषमा की जीभ पर तीव्र डंक मारा और दूसरे ही क्षण विषधर मूर्छित हो गया। शाम्ब ने तत्काल उस विषधर को अग्निकुंड में डाल दिया और उरुणी से कहा, महापात्र, तत्काल उरुणी मिट्टी का एक बड़ा घड़ा लेकर वहाँ आई। शाम ने घड़ा ऊँचा उठाया और मंत्रोच्चार करते करते उसको सुषमा के ऊपर उड़ेल दिया। एक तरल प्रवाही सुषमा की आकृति पर टपकने लगा। धूम्रावरण समाप्त हुआ और लड़, सुषमा लड़खड़ाती हुई दिखाई दी। शाम ने कुछ सुषमा को कमर से पकड़ा और आज्ञा दी, उरुणी, महापानक। शाम ने महापानक को सुषमा के मुँह में उड़ेला। तत्काल ही सुषमा प्रफुल्लित हो गई। शाम ने उरुणी से कहा, देवी, सुषमा को दिव्य स्नान। उरुणी सुषमा का हाथ पकड़कर ले गई। शाम ने शांत अग्नि पर एक चूर्ण डाला और तत्काल अग्नि भबक उठी। भयंकर ज्वालाएँ उठने लगी। साथ ही साथ अग्निकुंड में राख बना हुआ वह नीला विषधर जीवित हो उठा। शाम्ब ने उस अग्निकुंड से विषधर को अपने हाथों से निकाला और करंडक में डाल दिया। सम्राट, नंदन और परिचारिकाएँ मौन भाव से यह सब देखते रहे। कापालिक ने एक अन्य तरुणी से कहा, विष रक्त। तत्काल उस तरुणी ने एक पात्र शाम्ब के हाथ पर रखा। शाम्ब ने उस पात्र का ढक्कन खोला और सम्राट से कहा, राजन, इस पात्र में विषाक्त रक्त है। इस रक्त का स्पर्श होते ही मनुष्य मर जाता है। संसार की कोई शक्ति उसे बचा नहीं सकती। किंतु सुषमा का प्रत्येक रोम छिद्र इस रक्त को पचा लेगा। सम्राट तो पूर्व ही की क्रियाओं से दिग्विमूढ़ हो गया था। कुमार नंदन ने भी ऐसे भयंकर विज्ञान को कभी अनुभव नहीं किया था। शाम के पीछे कुछ परिचारिकाएँ कोशे की कुटीर बना रही थी। शाम ने पूछा, तैयार है? हाँ भगवंत, और द्वार खुला। उरुणी के पीछे पीछे सुषमा ने वहाँ प्रवेश किया। उसके केश खुले थे, सिक्त थे, उसके अंग पर कोई अलंकार नहीं था। मात्र एक वस्त्र कमर से लेकर गले तक बंधा हुआ था। शाम ने उरुणी से कहा, कल्प कुटीर में उरुणी सुषमा को लेकर उस छोटी कल्प कुटीर में गई और उसने सुषमा पर लिपटे उस श्वेत वस्त्र को खींच लिया। सुषमा निरावरण हो गई, किंतु उसे कोई देख नहीं सकता था, क्योंकि चारों ओर पटकुटीर था। उरुणी ने शाम के पास आकर कहा, भगवंत, तैयार है। मृत संजीवनी दो मुक्ता शक्ति में। शाम ने कहा, तत्काल उरुणी मुक्ता शक्ति में मृत संजीवनी भरकर कोशे कुटीर में गई। सुषमा ने उसका पान कर लिया। शाम्ब ने मंत्र ध्वनि की। अग्निकुंड में अनेक प्रकार के द्रव्य डाले गए। फिर शाम्ब ने मंत्रोच्चारण करते करते विषाक्त रक्त के पात्र को ऊँचा किया और उसे क्षण भर के लिए लपलपाती ज्वालाओं पर रखकर गर्म किया। फिर तत्काल वह पात्र को लेकर कुटीर में गया। उरुणी बाहर खड़ी थी। भीतर से शाम की प्रचंड आवाज़ आई, पुत्री निष्कंप रहना, आँखें बंद कर खड़ी हो जा, मौन रहना सावधान। और शाम ने तब निरावृत सुषमा के शरीर पर उस विषाक्त रक्त का लेप किया। साथ ही साथ वह मंत्रों का उच्चारण भी करता जा रहा था। मंत्र के तीखे स्वर समूचे वातावरण को प्रकंपित कर रहे थे।
एक क्षण, दो क्षण, तीन क्षण, सभी आश्चर्य की दृष्टि से उस कौशेय कुटीर की ओर देख रहे थे। भयंकर नीरवता। उरिणी भी स्थिर दृष्टि से देख रही थी। उसके नयन भी अत्यंत भयभीत से लग रहे थे और मंत्रोच्चारण मंद होने लगा। शाम कोटे कुशीर से, कौशेय कुटीर से बाहर निकला और अग्निकुंड के पास आकर बोला, उरुणी, कल्पवटक कल्पवटक। एक क्षण का भी विलंब किए बिना उस उरिणी ने एक वटिका शाम्ब के मुख पर रख दी। तत्काल शाम स्वस्थ होकर बोला, दुग्ध पात्र। उरुणी ने दो परिचारिकाओं की ओर देखा। तत्काल एक बड़ा दुग्ध पात्र लेकर दो परिचारिकाएँ आ गई। शाम ने अपने हाथ उस दुग्ध पात्र में पखारे। दूध एकदम काला हो गया। उरुणी ने एक पेटिका से चूर्ण लेकर अग्निकुंड में डाला। मीठी सुगंध आने लगी। शाम ने अपने दोनों हाथ अग्निकुंड पर रखे। फिर उरुणी ने शाम को एक वस्त्र दिया। शाम ने अपने हाथ उस वस्त्र से पोंछकर कहा, पानक। उरुणी तत्काल एक मध्य भांड से भर कर पात्र शाम के पास आई। शाम धीरे धीरे उस मद्य को पी गया। फिर उसने कौशेय कुटीर की ओर देखकर कहा, उरिणी, वस्त्र तैयार है? हाँ वृश्चिक तैयार है। वस्त्र ला, वृश्चिक यानी स्कॉर्पियो को तैयार रखना, शाम ने कहा। नीले रंग का एक वस्त्र उरुणी ले आई। शाम इस वस्त्र को लेकर कुटीर के पीछे गया। कुछ ही समय के पश्चात वह अपने हाथों पर मूर्छित सुषमा को लेकर अग्निकुंड के पास गया। उसने सुषमा को अपने आसन के पास लेटा दिया। सुषमा की विषाक्त रक्त से लिप्त काया नीले रंग से लिपटी हुई थी। नीले, केवल दो आँखें मात्र दिख रही थी। आँखें बंद थी, उसके सघन और लंबे केश लटक रहे थे। उरुणी एक काष्ठपत्र यानी वुडन बेस पर लेटी हुई थी। शाम ने काष्ठपत्र का ढक्कन खोला और उसमें से एक विशाल, भयंकर और कृष्णाभ यानी काले रंग का जहरीला बिच्छू बाहर निकला। बिच्छू तड़फड़ा रहा था। शाम ने सुषमा को दाएँ पैर की कनिष्का, कनिष्ठा उंगली को उघाड़ा और बिच्छू को उस पर रख दिया। बिच्छू के डंक मारते ही सुषमा काँप उठी और शाम का मुँह हर्ष से भर गया। उरुणी की आँखें भी आनंद से नाचने लगी। शाम ने उरिणी से कहा, उरिणी, सुषमा को उस विष औषधि की सैया पर सुला दे। कल दिन के तीसरे प्रहर में इसकी मूर्छा टूटेगी। जब यह जागृत हो तब इसे अजामूत्र से स्नान कराना, फिर गोदूध से स्नान कराना, फिर विषगर्भ तेल का मर्दन कर विशुद्ध गंगोदक से स्नान कराना, फिर से कल्पवटक खिलाकर गौ दूध का पान कराना। दो परिचारिकाओं ने सुषमा की मूर्छित देह को उठाया। उरुणी आगे आगे चल रही थी। शाम्ब ने मगधेश्वर की ओर देखकर कहा, मगधेश्वर, आप एकादशी को सुषमा का स्वागत करने यहाँ पधारें। सुषमा उस दिन तक आपका महाकवच बन जाएगी।
सम्राट ने खड़े होकर शाम्ब को नमस्कार किया और रात्रि का तीसरा प्रहर पूरा हो उससे पूर्व ही दोनों के रथ वहां से चल पड़े।